Namskar Dosto, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Bhartiya currency पर, जहां दी जाती है पुराने नोट व सिक्कों की सही जानकारी। मैं हूं आपका दोस्त महेश प्रजापत। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करने वाला हूं दो रुपये के एक कीमती सिक्के के बारे में, जो कि बना है राष्ट्रीय एकता की थीम पर। और इन सिक्कों में आते हैं दो ऐसे Rare coin जो कि बहुत ही ज़्यादा कीमती हैं। कॉइन कलेक्टरों के बीच में इस सिक्के की डिमांड बढ़ी है और इस सिक्के की कीमत भी अब धीरे धीरे बढ़ने लगी है। दोस्तों, इस दो रुपये के सिक्के की पूरी जानकारी दूंगा, आप वीडियो पूरा देखें शुरू से लेकर अंत तक। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं इस दो रुपये के सिक्के की। ये सिक्का उन्नीस सौ बानवे से दो हज़ार चार तक बने हैं। इन सिक्कों की थीम थी राष्ट्रीय एकता। इन सिक्कों का जो मेटल होता है वो होता है कॉपर निकल, और वजन में ये सिक्के छः ग्राम के होते हैं। इस सिक्के की डिज़ाइन की बात करें तो ये सिक्के का ऑवर्स भाग है और ये सिक्के का रिवर्स भाग है। रिवर्स भाग की बात करें तो भारत का नक्शा दिखाया गया है और ऊपर लेफ्ट साइड हिंदी में राष्ट्रीय एकता लिखा गया है और बीच में लेफ्ट साइड में नेशनल इंटीग्रेशन लिखा गया है अंग्रेजी में और नीचे ईयर और मिंट मार्क दिखाया गया है। दोस्तों, इन राष्ट्रीय एकता की थीम पर बने सिक्कों में दो ऐसे सिक्के आते हैं जो कि Rare है। एक आता है उन्नीस सौ बानवे का नोएडा मिंट का सिक्का, जबकि दूसरा सिक्का है दो हज़ार चार के Calcutta mint का सिक्का। दोस्तों, अगर आप ये सिक्के खरीदते हो तो किसी विश्वसनीय डीलर से ही खरीदें, क्योंकि इन सिक्कों में फेक कॉइन आ गए हैं जिन्हें टूल कॉइन कहते हैं। ये टूल कॉइन की कीमत या फिर वैल्यू ज़ीरो होती है, फेक कॉइन की वैल्यू ज़ीरो ही होती है। इसलिए दोस्तों, जब भी आप कोई Rare या फिर कीमती सिक्का खरीदें तो किसी विश्वसनीय कॉइन डीलर से ही खरीदें, क्योंकि दोस्तों जो कि टूल कॉइन होता है वो सेम कॉपी होता है ओरिजिनल कॉइन की, इसलिए जल्दी से उस कॉइन को पहचाना नहीं जा सकता। ये सिर्फ जिन्हें सिक्कों की जानकारी होती है वो ही लोग इस सिक्के को पहचान सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उन्नीस सौ बानवे के नोएडा मिंट के सिक्के की। दोस्तों, उन्नीस सौ बानवे के नोएडा मिंट और बॉम्बे मिंट के सिक्के में कंफ्यूजन रहता है कि कौन सा सिक्का बॉम्बे मिंट का है और कौन सा नोएडा मिंट का सिक्का है। इसलिए नोएडा मिंट के सिक्के की पहचान है कि नोएडा मिंट का सिक्का जो मिंट मार्क होता है वो गोल होता है, बिल्कुल गोल डॉट होता है, जबकि बॉम्बे मिंट के सिक्के की पहचान होती है डायमंड। अगर आपके पास भी उन्नीस सौ बानवे का नोएडा मिंट का सिक्का है जो ईयर के नीचे उन्नीस सौ बानवे के नीचे गोल डॉट मार्क है, तो वो सिक्का नोएडा मिंट का सिक्का है। इस सिक्के की कीमत यूएनसी कंडीशन में ढाई हज़ार रुपये से लेकर तीन हज़ार रुपये के मध्य चल रही है। अगर वही सिक्का फाइन एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन का है तो बारह सौ रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये के मध्य कीमत हो सकती है। अब बात करते हैं 2004 के कलकत्ता मिंट के रेयर सिक्के की। तो 2004 के कलकत्ता मिंट के सिक्के की पहचान होती है, ईयर के नीचे कोई भी मिंट मार्क नहीं होता, विदाउट मिंट मार्क होता है ये कलकत्ता मिंट का सिक्का। और इस सिक्के की कीमत फाइन कंडीशन में चार सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये के मध्य चल रही है। वहीं यूएनसी कंडीशन का सिक्का है तो इसकी कीमत बारह सौ रुपये से लेकर पंद्रह सौ रुपये के मध्य चल रही है। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।